Jammu Kashmir के श्रीनगर में आतंकियों की कायराना हरकतें फिर से बढ़ती जा रही हैं। आए दिन आतंकी घाटी में शांतिपूर्ण माहौल को भंग करने के लिए आम लोगों की हत्याएं कर रहे हैं और ऐसा ही कुछ आज सुबह श्रीनगर में फिर से देखने को मिला है। दरअसल श्रीनगर में आतंकियों ने ईदगाह इलाके में government boys higher secondary school में घुसकर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी, जिसके कारण स्कूल के प्रिंसिपल और टीचर की गोली लगने से मौत हो गई। मृतकों की पहचान प्रिंसिपल एस कौर और शिक्षक दीपक चंद के रूप में हुई है। पिछले कुछ दिनों से आतंकी आम नागरिकों की हत्याएं कर रहे हैं। आतंकी जानबूझकर इस तरह की कायराना घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं ताकि घाटी में आतंक का माहौल बना रहे। आपको बता दें कि जानकारी के मुताबिक गुरुवार सुबह 11:15 बजे कुछ आतंकियों ने ईदगाह के संगम इलाके में बने गवर्नमेंट बॉयज स्कूल में गोलीबारी की। इसमें स्कूल की प्रिंसिपल एस कौर और टीचर दीपक चंद बुरी तरह घायल हो गए थे। दोनों को तुरंत अस्पताल ले जाया गया, लेकिन दोनों की मौत हो गई। इस घटना के बाद इलाके में और दहशत फैल गई है। इस बीच सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी कर सर्च अभियान शुरू कर दिया है। घाटी में नागरिकों की हत्या करने की यह पिछले 5 दिनों में 7वीं घटना है, जिसमें 6 सिर्फ श्रीनगर की ही है। मंगलवार को श्रीनगर में आतंकियों ने बिंद्रू मेडिकेट के मालिक ML Bindroo की गोली मारकर हत्या कर दी थी। इसके बाद एक मजदूर की गोली मारकर हत्या की गई। आतंकी लगातार इसी एरिया में हमला कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि शायद लगातार रेकी करके लोगों को मारा जा रहा है और पूरे इलाके में पहले से ही लोगों को चुना गया है कि किसको कब और किस तरह से मारना है। आपको बता दें कि इस घटना पर राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने भी दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि श्रीनगर से एक और चौंकाने वाली खबर आ रही है। इस बार ईदगाह इलाके में स्थित सरकारी स्कूल के 2 टीचर्स की हत्या। आतंक के इस अमानवीय कृत्य के लिए निंदा के शब्द पर्याप्त नहीं है, लेकिन मैं मृतकों की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करता हूँ। इस हमले के बाद दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह ने कई बड़े अफसरों के साथ अहम बैठक की है, जिसके अंदर ऐसा कहा जा रहा है कि इस घटना के बाद आतंकियों पर बड़े कदम उठाए जा सकते हैं।